हेलो एवरीवन, आज के इस क्लास में समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाएंगे। टोटल प्रश्न रहने वाले हैं तीस। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR Exam की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। इससे पहले वाली जो भी क्लासेस हुई हैं उनका फोल्डर बना दिया गया है समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्न के नाम से। तो जितने भी बच्चे पहली बार चैनल से जुड़ रहे हैं वे सभी प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिएगा। आपको सारी क्लासेस अभी तक जितनी हुई हैं प्लेलिस्ट में फोल्डर जो आपको बताया गया अभी उसमें मिल जाएंगी। ओके, यहाँ तक हुआ था। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है, पुस्तक से संबंधित है, village caste gender and method, इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शंस हैं R K Mukherjee, D P Mukherjee, M N Srinivas, G S Ghurye. यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? ये पुस्तक किसकी है? कई बार आपको बताया गया है। हालांकि महत्वपूर्ण पुस्तकों से संबंधित पहले क्लासेस ली जा चुकी हैं, उनका भी आपको फोल्डर मिल जाएगा प्लेलिस्ट में। एंड बहुत ज़्यादा बुक्स बताई गई हैं आपको, जो कि हर एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। Village caste gender and method ये किसकी हो जाएगी? यहाँ पर सही हो जाएगा M N Srinivas. M N Srinivas option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एम एन श्रीनिवास यहाँ पर राइट है। और एम एन श्रीनिवास की अगर बात की जाए इनके महत्वपूर्ण अवधारणाओं की, तो संस्कृतिकरण एक अवधारणा है इनकी। ठीक है, संस्कृतिकरण की अवधारणा इनकी है। इसके अलावा आधुनिकीकरण, पश्चिमीकरण, प्रभुत्व जाति, धर्मनिरपेक्षीकरण की भी अवधारणा एम एन श्रीनिवास ने दी है। ठीक है, जो कि आपके एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। तो जितने भी अवधारणाएं अभी आपको बताई गई हैं इन्हें ज़रूर याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर बात की जाए इनकी, अ, महत्वपूर्ण पुस्तकों की, तो एक पुस्तक है इनकी इंडियाज विलेजेस के नाम से, ठीक है, इंडियाज विलेजेस के नाम से ये पुस्तक है, ये याद रखिएगा। फिर एक पुस्तक इनकी है social change in modern India, social change in modern India ये इनकी पुस्तक है। द रिमेम्बर्ड विलेज, ठीक है, द रिमेम्बर्ड विलेज ये भी इनकी एक पुस्तक है, ठीक है। और संस्कृतिकरण की बात की जाए, इस अवधारणा को एम एन श्रीनिवास ने अपनी पुस्तक religion and society among the Coorgs of South India में दिया है, ठीक है। तो पुस्तकें भी याद रखिएगा, कुछ जो आपको बताई गई हैं अभी ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछी जाती है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है कॉमन Sociology पुस्तक के लेखक बताना है यहाँ पर कौन है। Raymond Aron, Bernard Rosenberg, P N Prabhu, James Frazer. Raymond Aron, Bernard Rosenberg, P N Prabhu, James Frazer यहाँ पर ऑप्शंस हैं। कॉमन Sociology किसकी है? यहाँ पर सही क्या होगा? कॉमन Sociology किसकी है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा रेमंड एरा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है लघु समुदाय पालने से लेकर शमशान तक के जीवन का संयोजन है किसने कहा? क्रोबर, हट्टन, रेडफील्ड या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। लघु समुदाय पालने से लेकर शमशान तक के जीवन का संयोजन है या किसका कहना है? लघु समुदाय की अवधारणा किसकी है? रॉबर्ट रेडफील्ड की है। यहाँ पर यह कहना रॉबर्ट रेडफील्ड का है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लघु समुदाय की जो अवधारणा है वो रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी है। रॉबर्ट रेडफील्ड ने लघु समुदाय के जो लक्षण बताए थे, या इसे आप विशेषता कह लीजिए, लघुता पहली क्या है, लघुता, फिर विशिष्टता, समरूपता और आत्मनिर्भरता। इन्होंने कहा जहाँ भी ये लक्षण देखने को मिलेंगे हम उसे हम लिटिल कम्युनिटी लघु समुदाय कह सकते हैं, ठीक है। और ये स्टेटमेंट इनका ही है, रॉबर्ट रेडफील्ड का है। रॉबर्ट रेडफील्ड के अन्य अवधारणाओं की बात की जाए तो कृषक समाज की भी अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कृषक समाज, और इस पर पूरी एक क्लास भी ली गई है, ठीक है। इस टॉपिक पर पूरी क्लासेस आई थिंक दो या तीन हुई हैं कृषक समाज पर ली गई है। तो यहाँ पर ये जो अवधारणाएं आपको बताई गई हैं वो याद रखिएगा। लोक समाज और लोक संस्कृति की भी अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी हुई है, और गांव को इन्होंने लघु समुदाय का उदाहरण भी बताया था। अभी जितनी भी बातें आपको बताई गई हैं ये सभी एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, इन्हें याद रखिएगा। अब देख लेते हैं यहाँ पर प्रश्न है, ग्रामीण समाज की नगरीय समाज से भिन्न बताने के लिए पी ए सोरोकिन ने निम्न में से किन मानदंडों को अपनाया है? व्यवसाय, अंतरक्रिया की व्यवस्था, विषमता, जनसंख्या का आधार और गतिशीलता यहाँ पर दिया गया है।
तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी, विषमता जनसंख्या का आधार और गतिशीलता सही है, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नगरीकरण में न केवल जनसंख्या का नगरों की ओर जाना नहीं है बल्कि जाने वालों की अभिवृत्तियों, विश्वासों, मूल्यों और व्यवहार प्रतिमानों में परिवर्तन भी शामिल है। यह कथन किसका है? Anderson, Louis Wirth, Bergel, A R Desai यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लुइस वर्थ, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। लुइस वर्थ ने नगरीयकरण की अवधारणा दी थी, नगरीयता की अवधारणा दी थी, उपनगर या उपनगरीय क्षेत्र, ये सभी अवधारणाएँ लुइस वर्थ ने दी है, ठीक है। नगरीकरण की अवधारणा, नगरीयता की अवधारणा, उपनगर की अवधारणा और उपनगरीय क्षेत्र की जो अवधारणाएँ हैं ये सभी लुइस वर्थ के द्वारा दी गई हैं। यहाँ पर बी सही होगा। प्रश्न है, किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए लोगों को मिलकर कार्य करना समिति कहलाता है या किसका कहना है? ठीक है, किसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए लोगों द्वारा मिलकर के कार्य किया जाना समिति कहलाता है। इस तरीके से समिति को किसने परिभाषित किया है? बोगार्डस, जिन्सबर्ग, होम्स, मर्टन यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? सही यहाँ पर क्या हो जाएगा? बोगार्डर्स हो जाएगा। बोगार्डर्स ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, संदर्भ समूह व्यवहार का मूल कारण सर्वोत्तम लोगों की नकल करना है या तर्क है? विकल्प दिए गए हैं Newcomb, Merton, Otto Kleinberg, Hyman. संदर्भ समूह व्यवहार का मूल कारण सर्वोत्तम लोगों की नकल करना है या किसके द्वारा कहा गया है? Newcomb, Merton, Otto Kleinberg, Hyman यहाँ पर ऑप्शंस हैं। राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? ऑटो क्लाइनबर्ग, ठीक है, ऑटो क्लाइनबर्ग है। बात आती है संदर्भ समूह की कि संदर्भ समूह का सबसे पहले इस अवधारणा का प्रयोग किसने किया, तो वहाँ पर हाइमैन हो जाएंगे। समाजशास्त्र में संदर्भ समूह की अवधारणा की सबसे पहले बात किसने की है, तो रॉबर्ट किंग मर्टन ने की है, ठीक है, याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। और संदर्भ समूह की बात की जाए तो मर्टन ने संदर्भ समूह के निर्माण के जो आधार बताए थे वे कौन-कौन से थे? दो थे, एक तो आकांक्षा था और दूसरा तुलनात्मक अभाव बोध या सापेक्ष वंचना या सापेक्षिक वंचना, ठीक है, ये दो हैं, आकांक्षा, तुलनात्मक अभावबोध या सापेक्ष वंचना या फिर सापेक्षिक वंचना भी लिखा होता है, ये मर्टन द्वारा बताए गए हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, लोक रीतियाँ किसी समूह अथवा समुदाय में पालन किए जाने वाले आचरण की शैली, मनोवृत्तियों एवं स्वभावगत विश्वास है या कहना है। स्पेंसर, ग्रीन, वुड्स, लुंडबर्ग यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। लोकरीतियाँ किसी समूह अथवा समुदाय में पालन किए जाने वाले आचरण की शैली, मनोवृत्तियाँ एवं स्वभावगत विश्वास है, यह किसका कहना है? और यहाँ पर सही हो जाएगा लुंडबर्ग, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, प्रकार्यवादी जिनके सामाजिक स्तरीकरण सिद्धांत का केंद्र बिंदु सामाजिक मूल्य है, वो बताना है। इनमें से किसका है? Cooley, Bottomore, Parsons, Max Weber यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। इनमें से कौन से प्रकारवादी हैं जिनके सामाजिक सामाजिक स्तरीकरण सिद्धांत का केंद्र बिंदु सामाजिक मूल्य है? सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, सामाजिक स्तरीकरण को भी कंप्लीट कराया जा चुका है और यहाँ पर सही हो जाएगा टॉलकेट पार्सन्स, ठीक है, टॉलकेट पार्सन्स ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और बात की जाए सामाजिक स्तरीकरण का प्रकार्यात्मक सिद्धांत की, तो वो किसका है? Kingsley Davis and Wilbert Moore का भी है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। सामाजिक स्तरीकरण का जो प्रकार्यात्मक सिद्धांत है वो Kingsley Davis and Wilbert Moore ने दिया हुआ है। ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, इसे भी याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर अवधारणा से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, पृथक नाभिकीय परिवार की अवधारणा किसकी है? वार्नर, गॉफमैन, पार्सन्स, दुर्खीम यहाँ पर ऑप्शंस हैं। पृथक नाभिकीय परिवार, पृथक नाभिकीय परिवार क्या है, किसकी अवधारणा है? परिवार वाला जब अभी जल्द ही टॉपिक कंप्लीट कराया गया था तो उसमें बताया गया था काफ़ी डिटेलिंग में परिवार की उत्पत्ति कैसे हुई, अर्थ क्या है, उसकी परिभाषाएं, विशेषताएं क्या है, जो महत्वपूर्ण समाजशास्त्र समाजशास्त्रियों द्वारा जो अध्ययन किया गया है परिवार पर, उससे संबंधित जो बातें हैं उनको भी क्लासेस में बताया गया है। साथ ही में परिवार के प्रकार कितने होते हैं, उसका वर्गीकरण कितने तरीके से किया जा सकता है, परिवार से संबंधित जो अवधारणाएं दी हैं समाजशास्त्रियों ने, इन सभी को काफ़ी डिटेलिंग में बताया गया है और लास्ट में क्लासेस में एमसीक्यूज़ भी सॉल्व कराए गए हैं। तो जिसने भी ना देखा हो क्लास, आपको फोल्डर मिल जाएगा फैमिली के नाम से प्लेलिस्ट में, वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड यहाँ पर राइट आंसर टॉलकेट पार्सन्स हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पार्सन्स का आ, अमेरिका में अध्ययन रहा है और वहाँ पर इन्होंने आ, जो कॉन्सेप्ट दिया था पृथक नाभिकीय परिवार का दिया था, यहाँ पर सी हो जाएगा राइट आंसर।
प्रश्न है, पुस्तक से संबंधित sociological theory and modern society किसकी है? Max Weber, Karl Marx, Durkheim, Parsons यहाँ पर ऑप्शंस हैं। Sociological theory and modern society किसकी हो जाएगी? Max Weber, Karl Marx, Durkheim, Parsons. Sociological theory and modern society किसकी होगी? Max Weber, Karl Marx, Durkheim, Parsons यहाँ पर ऑप्शंस हैं। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? पार्सन्स होगा, ठीक है, टॉलकेट पार्सन्स है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। प्रश्न है, मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम किस वर्ष अस्तित्व में आया? 1939, 1942, 1955, 1961 यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम किस वर्ष अस्तित्व में आया? सही हो जाएगा 1939। 1939 ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, हिंदू विवाह जिसमें किसी पुरोहित को कन्या भेंट की जाती है कहलाता है ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, असुर विवाह या फिर आर्ष विवाह। हिंदू विवाह जिसमें कन्या किसी पुरोहित को भेंट की जाती है उसे क्या कहा जाता है? आठ प्रकार के विवाह हैं। चार प्रशस्त यानी उच्च उच्च कोटि की श्रेणी में आते हैं और चार विवाह अप्रशस्त श्रेणी के कोटि में आते हैं। और ये एग्जाम्स में कई बार पूछा गया है पीजीटी के। यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, दैव विवाह, ठीक है, दैव विवाह होगा, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऐसी प्रक्रिया जिसमें समाज के मानदंडों और मूल्यों के आंतरिकरण के साथ साथ अपनी सामाजिक भूमिकाओं का संपादन करना एवं सीखना दोनों दोनों बातें सम्मिलित होती हैं, उसे क्या कहा जाएगा? समाजवाद, समाजीकरण, पुनर्समाजीकरण, विसमाजीकरण यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। एंड कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि जो आठ प्रकार के विवाह की अभी बात की गई है आपसे, वे कौन-कौन से हैं? प्रशस्त श्रेणी के विवाह या उच्च कोटि के विवाह कौन-कौन से हैं और अप्रशस्त श्रेणी या निम्न कोटि के विवाह में कौन-कौन से आएंगे। ठीक है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, आपको कई बार बताया गया है। यहाँ पर क्या होगा? ऐसी प्रक्रिया जिसमें समाज के मानदंडों और मूल्यों के आंतरिकरण के साथ साथ अपनी सामाजिक भूमिकाओं का संपादन करना एवं सीखना दोनों ही बातें सम्मिलित होती हैं, उसे क्या कहा जाएगा? समाजवाद कहेंगे, समाजीकरण कहेंगे, पुनर्समाजीकरण कहेंगे या फिर विसमाजीकरण कहेंगे? सही क्या होगा?
यहाँ पर सही होगा समाजीकरण, और समाजीकरण पर भी क्लासेस ली जा चुकी हैं। समाजीकरण की बात की जाए तो यह एक सीखने की प्रक्रिया है, ठीक है। ये क्या है? ये एक सीखने की प्रक्रिया है। व्यक्ति जिस समाज का सदस्य होता है उस समाज के मानदंडों, मूल्यों को आत्मसात करने की प्रक्रिया है, ठीक है। इसके अलावा ये व्यक्ति के, चूंकि ये सीखने की प्रक्रिया है तो ये व्यक्ति के पूरे जीवन भर चलती है। यह एक गतिशील भी प्रक्रिया है और इसके अलावा महत्वपूर्ण अवस्था बाल्यावस्था से किशोरावस्था मानी जाती है समाजीकरण की। इन बातों को आप लोग याद रखिएगा, इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, प्रत्याशामूलक समाजीकरण की अवधारणा को किसने विकसित किया? प्रत्याशामूलक समाजीकरण की अवधारणा को किसने दिया है? ऑप्शन है Sorokin, Karl Marx, R K Merton, Parsons. Sorokin, Karl Marx, R K Merton, Parsons यहाँ पर ऑप्शंस हैं। राइट आंसर यहाँ पर आर के मर्टन हो जाएगा, ठीक है, आर के मर्टन है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। प्रश्न है, किसने यह विचार प्रस्तुत किया कि समिति समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंदर ही एक संगठन है? मैकेवर, मैक्सवेल, ऑगबर्न, दुर्खीम यहाँ पर ऑप्शंस हैं। समिति समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंदर ही एक संगठन है। यहाँ पर सही हो जाएगा मैकेवर, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। और मैकेवर की एक पुस्तक है सोसाइटी, ठीक है, ये एग्जाम्स में पूछी जाती है। प्रश्न है, सांस्कृतिक केंद्र की अवधारणा किसने विकसित की? Wissler, P Horton, Rolf Linter, Robert Park यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सांस्कृतिक केंद्र की अवधारणा Wissler, P Horton, Rolf Linter, Robert Park यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही यहाँ पर होगा विस्लर, ठीक है, विस्लर है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, संस्कृति को बिना किसी दूसरी संस्कृति के मूल्यों के संदर्भ के उसकी स्वयं की विशेषताओं के आधार पर समझा जाना चाहिए और मूल्यांकन किया जाना चाहिए, इसे कहते हैं सांस्कृतिक प्राधान्य, सांस्कृतिक सापेक्षवाद, सांस्कृतिक बहुल्यवाद या फिर सांस्कृतिक विशिष्टता। संस्कृति को बिना किसी दूसरी संस्कृति के मूल्यों के संदर्भ के उसकी स्वयं की विशेषताओं के आधार पर समझा जाना चाहिए और उसका मूल्यांकन किया जाना चाहिए, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाएगा?
सांस्कृतिक सापेक्षवाद, ठीक है, सांस्कृतिक सापेक्षवाद कहा जाएगा, इसके ठीक विपरीत हो जाएगा जब हम किसी संस्कृति के आ, समझने के लिए, किसी संस्कृति को समझने के लिए हम अपनी संस्कृति के मूल्य मानदंडों के द्वारा उस संस्कृति को समझने का जब हम प्रयास करते हैं तो यह नृजाति केंद्रवाद कहलाता है। और ये कॉन्सेप्ट किसका था? समनर का था, ठीक है, ये आपको कई बार बताया गया है। और सांस्कृतिक सापेक्षवाद की अवधारणा किसने दी है ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, किसने निर्धनता के तीन कारण बताए हैं? व्यक्ति, संस्कृति एवं उपसंस्कृति या सामाजिक संरचना। ऑप्शन है David Illies, P Kohut, S M Miller, Martin Renn. निर्धनता के तीन कारण किसने बताए हैं? व्यक्ति, संस्कृति एवं उपसंस्कृति या सामाजिक संरचना। निर्धनता के इन तीन कारणों की बात डेविड इलेश ने की है। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर सही। प्रश्न है, सामाजिक संरचना की परिभाषा अंतरक्रिया अंतरक्रियारत सामाजिक शक्तियों के जाल के रूप में किसने की है? स्टीवर्ट, पार्सन्स, कॉल मैनहिम, नाडेल यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? Call Mannheim, Call Mannheim option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सामाजिक संरचना की बात की जाए तो इस अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था और सामाजिक संरचना की तुलना मानवीय शरीर से इन्होंने हर्बर्ट स्पेंसर ने की थी। हर्बर्ट स्पेंसर को सामाजिक डार्विनवादी विचारक कहा जाता है। इन्होंने समाज के दो प्रकार भी बताए थे, सैनिक समाज या शिकारी समाज और दूसरा औद्योगिक समाज है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसका कहना है कि भारत में औद्योगिकीकरण और नगरीकरण साथ साथ चल रहे हैं? Kingsley Davis, Daniel Bell, K C Zachariah या फिर इनमें से कोई नहीं। Kingsley Davis, Daniel Bell, K C Zachariah या फिर इनमें से कोई नहीं। यह किसका कहना है कि भारत में औद्योगिकीकरण और नगरीकरण साथ साथ चल रहे हैं? सही यहाँ पर हो जाएगा Kingsley Davis. Kingsley Davis option A यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, जनसंख्या विश्लेषण में निम्न में से कौन सी अवधारणा अधिक महत्वपूर्ण नहीं है? जन्म दर, मृत्यु दर, जनन क्षमता, पारिस्थितिकी दर। सही हो जाएगा पारिस्थितिकी दर, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, सामाजिक संरचना संस्थाओं का गुच्छ है या तर्क किसका है? समनर, स्पेंसर, गॉफमैन, दुर्खीम यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सामाजिक संरचना संस्थाओं का गुच्छ है या किसका कहना है?
सही यहाँ पर क्या हो जाएगा? Spencer, Herbert Spencer, option B यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से किसने कृषक जातियों को पिछड़ी जातियों के रूप में माना है? Andre Beteille, M N Srinivas, Andre Beteille, M N Srinivas, K L Sharma, G S Ghurye यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। कृषक जातियों को पिछड़ी जातियों के रूप में किसने माना? Andre Beteille, M N Srinivas, K L Sharma, G S Ghurye यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। और यहाँ पर सही हो जाएगा आंद्रे बेते, ठीक है, आंद्रे बेते होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कृषक समाज की अवधारणा किसने दी थी? रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी थी। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, इनमें से किसने एक विवाही परिवार को सबसे विकसित प्रकार का परिवार माना और परिवार के उद्विकासीय क्रम में सबसे अंतिम स्तर पर रखा है? टाइलर, मर्डॉक, मॉर्गन, मैकेवर यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। एक विवाही परिवार को सबसे विकसित प्रकार का परिवार माना और परिवार के उद्विकासीय क्रम में सबसे अंतिम स्तर पर रखा है। सही क्या होगा? सही यहाँ पर होगा मॉर्गन, ठीक है, मॉर्गन होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। और इसे भी आपको बताया गया है फैमिली वाला जब कंप्लीट कराया गया था उसमें। यहाँ पर देखिए पुस्तक से संबंधित प्रश्न है, द मदर्स किसकी है? मॉर्गन, ब्रिफॉल्ट, मर्डॉक, वेस्टरमार्क यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। द मदर्स किसकी है? तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? द मदर्स किसकी है? आर ब्रिफॉल्ट की, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। सोशल स्ट्रक्चर पुस्तक किसकी है ये आपको बताना है, ठीक है, सोशल स्ट्रक्चर किसकी है ये आपको बताना है। प्रश्न है पुस्तक से संबंधित urbanisation and family change, options दे रखे हैं A M Shah, K M Kapadia, M S Gorhe, I P Desai. A M Shah, K M Kapadia, M S Gorhe, I P Desai यहाँ पर ऑप्शंस है। अर्बनाइजेशन एंड फैमिली चेंज पुस्तक है, किसकी है? अर्बनाइजेशन एंड फैमिली चेंज ये किसकी हो जाएगी? एम एस गोरे की। M S Gorhe option C यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से किसने कहा है कि भूमिका एक अपेक्षित सामाजिक स्वीकृत व्यवहार प्रतिमान पुंज है जिसमें कर्तव्य और सुविधाओं का समावेश होता है? विकल्प में है Kingsley Davis, Ogburn and Nimkoff, MacIver, उपरोक्त में से कोई नहीं। भूमिका एक अपेक्षित सामाजिक स्वीकृत व्यवहार प्रतिमान का पुंज है जिसमें कर्तव्य और सुविधाओं का समावेश होता है।
सही क्या होगा यहाँ पर? Ogburn and Nimkoff, option B यहाँ पर हो जाएगा सही। प्रश्न है, ऐसा परिवार जिसमें सदस्यों का व्यवहार लोकाचारों तथा जनरीतियों द्वारा नियंत्रित किया जाता है तो इसे संस्थात्मक परिवार कहा जाता है। यह तर्क किसका है? Leepley, Burgess and Locke, Young and Wilmot, Warner. बताइए। ऐसा परिवार जिसमें सदस्यों के व्यवहार, सदस्यों का जो व्यवहार होता है उसे लोकाचारों जनरीतियों द्वारा नियंत्रित किया जाता है और इस तरीके के परिवार को संस्थात्मक परिवार कहा जाता है, या यूं कहा जाए संस्थात्मक परिवार की अवधारणा किसने दी? सही हो जाएगा Burgess and Locke. Burgess and Locke option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चलिए देख लेते हैं। इनमें से किसने परिवार के दो भेद बताए? विवाह संबंधी परिवार, रक्त संबंधी परिवार। ऑप्शंस है वार्नर, लिंटन, जिमरमैन, मजूमदार। परिवार के ये दो प्रकार विवाह संबंधी परिवार और रक्त संबंधी परिवार किसने बताए हैं? वार्नर, लिंटन, जिमरमैन, मजूमदार यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही यहाँ पर हो जाएगा लिंटन, लिंटन हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जिमरमैन ने कितने बताए थे? तीन प्रकार बताए थे परिवार की, न्यासिता परिवार और कौन बाकी के दो कौन से हैं परिवार? गृहस्थ परिवार और अति लघु परिवार। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा? लिंटन होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।